जिले राय सेना की भोजपुरा विधान सबा शेत्र बाड़ी ब्लोक में ग्राम पंचायत रतनपूर के तीन गाउं के निवासी आजादी के 70 साल बाद भी बिजली पानी और रोड जैसी मूलबुत सुविधाव से वनचित है वही परदेश के मुख्या सिवरा सिंग चोहान का कहना है कि उन्होंने परदेश के हर एक गाउं में बिजली पानी रोड की विवस्था करा दी है यहां के लोगों ने आज तक अपने ग्रामों में कभी बिजली नहीं देखी रोज शाम होने के बाद यह जंगल के वासी आग जला कर अपनी रात गुजारते हैं वहीं रोशनी के त्योहार पर दिपावली में शहर से लेक गाउं तक बिजली के रंगीन बल्बो से यहां देश जग मगाता है वहाँ इन गाउं के निवासी मातर दियों से ही अपनी दिपावली मनाते हैं अगर हम बात करें बच्चों की पढ़ाई की तो यहां पर आत्मिक स्कूल तो है पर बिजली और मुल्बित सुविधाएं ना होने के कारण बच्चों की पढ़ाई ना मातर ही हो पाती है चिर्थ कमार काषो पार हम अपक्या के लिए तो और पढ़ाई के लिए क्या करते है अपके पढ़ाई के लिए क्या करते हो पर शामको दे कर दे केस्दहृध डूढ डे हैं धूड़ादय को न सी विदानसावा में आता है भोशपुर में आप के यां वी वेवस्ता है जी शड़क की भी वेवस्ता है जी रखी आप तो और कोई वेवस्ता नहीं हर एं-चे रादे पर रस्ता में फटाम हो जाती है अच्छा और मालिकी किरपा है यहां तो गाल एपल से डरेवरी के लिए बरे लिया अबरे लिया उती है दूसरी चीज आप क्या बिजली की कह बाउस्ता इस प्रफ़लम नहीं है जे तो शूर्य पिलेट है जए बिली आप क्या है नहीं है नह अब दिन तक बिली तभी आई नहीं है अच्छा कि कल दीपवली कियं से मनाई कि अधिया जाता है पिछले चुनावा में कितने वादे पूरे हुए अब दोग आपने भोजपरस्वेपरस जो नेता आते हैं बेलोग केते हैं का भाई आप लोगों के लिए हम लाट दाएंगे मकर अभी तक लाट नहीं आई नहीं है कि कर दोनावाई का रहते हैं दूरते दूरते आप खहां भीजली है नहीं है कब से नहीं है कर नई साल हो गई कल दीपवली कें से मनाई जी मिर्थ चिमनी से पानी की का समस्य है भुष को अनि हर्थ है पिछले चुनावों में जो आपसे बादे किए थे कितने बादे पूर अगर कोई इसको पारी आगा कहां हिते हैं टूड़ा दे? आप क्या पानी की क्या समस्या है है? पानी कहां से लाते हैं? दिजली? भी नहीं है आपके आज तक भी नहीं है मध्या परदेश विधान सब चुनाव के लिए कल नामंकन का आखरी दिन जहां सभी पार्टियों पर्तियाश्यों ने अपने अपने समर्थ को के साथ नामंकन दाखिल किये मध्य जबलपूर में भारते जनता पार्टिक उमीदवारों ने एक साथ सामोहिक तोर से परदेश अध्यक्ष राकट सिंग के साथ जाकर नामंकन भरे मद्य प्रदेश में माननी शिवराज सिंग चौहान जी की लोगप्रिता सरकार के द्वारा किये गए कारे केंद्रे में देश के शस्वी प्रधान मंतरी माननी मोदी जी की लोगप्रिता और उनकी सरकार के द्वारा किये गए कारे इनकी स्विकारता जनता के वीच में इतनी व्यापक है कि जनता ने भी ये तै कर लिया है कि मद्यप्रदेश के हित्में देश के हित्में चौथी वार भी मद्यप्रदेश में शिवराज जी के नित्तों में भारती जनता बार्टी की सरकार बनना चाहिए और उसी दिशा में आज पूरी एक जुटता के साथ भारती जनता पार्टी ने कदम आगे बढ़ा है आपने देखा कि पार्टी का कारकरता पार्टी के साथ है और मुझे पूरा विश्वास है कि प्रारंबिक रूप से जो असंतोष अभी दिखाई दे रहा है आने वाले समय में यह संतोष भी समाप्त हो जाएगा और सारे लोग मिल जुलकर भारती जनता पार्टी की जीच सुनिश्चेत हो इस दिशा में कदम आगे बढ़ाएगा मैंने अभी कहा कि हमें दुख होता है इस बात का कि जब हमारा कोई तपा तपा या कारकरता या वरिष्ट नेता पार्टी से दूर जाता है लेकिन यह वो लोग हैं जिनसे पार्टी के कारकरताओं ने प्रेड़ना ली है और इसलिए हम यह उम्मीद करते हैं कि कहीं ना कहीं ऐसे वे सभी लोग अपनी भूल को सुधारते हुए भारती जनता पाईटी को जिताने में अपना सहयोग परदान करेंगे देश में लोगतंत रहे हर किसी को अपनी रहा चुनने का अधिकार है और इसलिए हम किसी पर कोई बात जबरदस्ती तो नहीं ठोप सकते केवल इतना ही याद दिला सकते हैं कि यह वो लोग हैं जिनसे हजारों कारकरताओं ने प्रेड़ना ली है कॉशांबी के मुजाहिद पुर गाउं के तलाब में महिला की लास मिलने से हड कप मच गया घटना शुकरवार की दोपहर की बताई जा रही है लाश मिलने की जानकारी के बाद लोगों का मजमा तलाब के पास लग गया सूचना के बाद मोके पर पहुची कोख राज पुलिस ने महिला की लाश को अपने कबजे में लेकर मोत के कारणों का पता लगाने के लिए तहकी काथ शुरू कर दी है गाजिपूर के गहमर थाना पुलिस ने मुखबीर के सूचना के अधार पर शेतर के मगर खाई रेलवे डोट पुल के नजदी की स्थित बाग से अंतर राज्य महान चोर गैंग के चार सदस्यों को गिरफतार किया है पुलिस ने गिरफतार अब युक्तों के पास से दो चार पहिया और पांच मोटर साइकले बरामत की जिनकी अनुमानित कीमत लगबग 17 लाख रुपे आंकी जा रही है जेसे दो बड़े वहाँ पूर्वीलर एक बोलेरो गाड़ी एक महंजरा लोगान और चार मोटर्स पांच मोटर साइकल अपाची और बरामत की जोड़ी करके नंबर प्रेट बदाल के जैसे नंबर गरवागी तो गाड़ी यहों को विभीन जनपतों में विभीन गाटी न रामपुर के थाना गंज इलाके की जोहर पुलिया के सरपुर के पास एक्सिडेंट से आज तो लोगों की मोट हो गई जबकि एक अन रूप से खायल हो गया है यहाँ शादी में गई हुए थे और महां से वापसा रहे थे घर पर सूचना आई कि किसी अग्यात वाहन से इनका एक्सिडेंट हो गया है इसमें दो लोगों की मोगे पर ही मोट हो गई जबकि एक खायल हो गया है जिनका जीला अस् इन दिनों करुक्षेत्र में कुम सनान की चर्चा है जिहां कमाच दिसंबर को ठाई दिन का कुरुक्षेत्र कुम्भ योग बन रहा है आनजन मानस मात्र चार कुम्भो को जानता है लेकिन पुरानिक वर्न के अनुसार देश में बारा कुम्भो का आयोजन होता है जो किस समय के साथ लुप्ठ हो गए थे अब आखिल भारतिय सर्व मंगला कुम्भ सेवा समीती के परियासों से 12 कुम्भ जागरित करने का बीड़ा उठाया गया है एक परियास हो रहा है कुम्भ का सनान जो होने वाला कुम्भ भरता था क्योंकि 12 कुम्भ भरते थे पूरे वर्ष में पूरा 12 साल में और धीरे धीरे चार कुम्भ ही प्रचलित रहे बाकी सब लुप्त हो गए तो अब ये जो 5-6 और 7 दिसंबर को कुरक्षेतर में धाई दिन का कुम्भ का जो योग बन रहा है जब व्रिशिक राशी में सूरिये चंद्रमा और व्रिस्पती एक ही राशी में होंगे तो ये कुरक्षेतर का कुम्भ योग बनता है और इसमें दान सनान जब तब का अक्षे फल है जितना हरिदवार या काशी के कुम्भ का उजयन के कुम्भ का फल है उससे ज़्यादे कुरक्षेतर के कुम्भ का फल है जो धाई दिन का कुम्भ योग बनता है उसमें बहुत जनता हैगी और सनान दान करेगी झाल झाल